ये ये पतंजलि सतांजलि बना के दुनिया को लूट रहे हैं।
हम्म।
ये पतंजलि का इतना घी बना रखे जिन्हें गाय का वजन इतना गा, गाय का घी है इसके पास।
हाँ।
ये लाला यही बीजेपी का पिट्ठू है। यही छह हजार रुपए में मेरे भैया आप अंदाजा लगा दिए, रोजाना एक चाय नहीं पी सकते।
साल के। अच्छा।
इतना तो एक सिलेंडर में इसने एक सिलेंडर का रेट बढ़ा के घर से छह हजार रुपए निकाल लिए।
हम्म।
जी एस टी लागू किया, नोटबंदी की। इसने सोचा कि तेरी चलती है इंडिया में, इसको ये पता नहीं जो आसमान में उड़ा सकता है वो जमीन पे भी ला सकता है।
अच्छा। अच्छा।
चौधरी छोटू राम जैसा एक गुण नहीं उनमें, न चौधरी वीरेंद्र सिंह में न उनके बेटे में।
अच्छा। हम्म।
वो तो बीजेपी के मात्र पिट्ठू बन के रह गए, लेकिन कुर्सी को और पैसे को और गाड़ी को छोड़ के कोई खुश नहीं है।
अच्छा।
ये लोगों को बरगलाने का काम कर रहे हैं, हमारे भोले भाले किसान भाई और मजदूरों को बरगलाने का काम कर रहे हैं।
अच्छा। अच्छा।
किसी आदमी ने इस्तीफा दिया हो तो बताओ।
क्या तैयारी कर रखी है इसी?
छब्बीस तारीख को हम गवर्नमेंट चाहे बैरिकेड लगा ले, फोर्स लगा ले, वो बैरिकेड पर रोकने वाले हमारे ही बेटे बेटियां हैं, किसान मजदूर के बेटे बेटियां हैं, कोई मोदी के नहीं है न कोई amit shah के हैं, क्योंकि वो भी किसान से जुड़े हुए हैं।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म।
तो हम छब्बीस जनवरी को एक हमारा निश्चय है, उसका हम पूरी तरह से निभाएंगे। और छब्बीस तारीख को जहां परेड होती है लाल किले पे, वहां हम ट्रैक्टर ट्रालियों के साथ जाएंगे।
हम्म।
हम मर सकते हैं, पीछे नहीं हट सकते।
अच्छा। पीछे नहीं हट सकते।
हम हमारे ऊपर जो थोपे गए तीन काले कानून हैं उसका विरोध कर रहे हैं, बड़े शांतिपूर्ण।
हैं। हैं।
कोई भी उपद्रव, कोई भी उपद्रवी आपने देखा हो तो गवर्नमेंट बार बार दुनिया में <clears throat> लोगों को बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं कि किसानों ने रास्ता रोक लिया।
हम्म। हम्म।
आप जहां से आए हो, रोहतक से आए हो या हिसार से आए हो, आपको कहीं किसानों को रास्ता रोका हुआ देखा?
हम्म।
सरकार ने खुद ने यहाँ बैरिकेड लगा रखे हैं।
अच्छा।
सोचना चाहिए सरकार को, किसानों को बदनाम करने की एक साजिश है।
खुद रोक रही है। हम्म।
परसों जो फैसला आया, तीनों कानून तीनों कानूनों पे सटे।
हम्म। स्टे कोर्ट कोर्ट ने जो स्टे लगाए।
कोर्ट को पहले पता नहीं था किसानों पे तीन कानून थोप दिए गए हैं।
अच्छा।
ये एक शतरंज का मोहरा छोड़ा है भाई, किसानों को थोड़ा हटा दिया जाए।
हम्म। हम्म।
एक बार सरकार एक बार ये चाहते हैं भी ये थोड़े इकट्ठे ना हो, अपने घर को चले जाएं, दोबारा इकट्ठे होने नहीं, ये कानून पे थोप देंगे।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
सरकार के साथ ही कोर्ट खड़ी है, सरकारी साजिश रची गई है।
सरकारी साजिश है। अच्छा।
सर अगर सरकार को कमेटी बनानी थी तो उस कमेटी में किसानों को लेना था, जो आज साठ नहीं, वो न किसान है न किसान के बेटे हैं।
हम्म। हम्म। वो कह रहे किसान ही है वो। हैं। तो कौन है?
एक अनपढ़ आदमी को इस देश का पीएम बना दिया गया, प्राइम मिनिस्टर बना दिया गया।
हम्म। हम्म।
वो खुद कहता है मैं चौकीदार हूँ। अरे चौकीदार ही जिस खजाने का चोर होगा वो देश के बारे में क्या सोच सोच सकता है? वो तो कारपोरेट के बारे में सोच सकता है।
हम्म।
अंबानी का कारपोरेट है, adani का है, एक ये लाला रामदेव जी आए अपने नए, ये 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 पतंजलि सतांजलि बना के दुनिया को लूट रहे हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म।
ये पतंजलि का इतना घी बना रखे जिन्हें गाय का वजन इतना गा, गाय का घी है इसके पास।
हाँ।
ये लाला यही बीजेपी का पिट्ठू है, यही कारपोरेट के जरिए हम कारपोरेट के दबाव में आके सरकार ने तीनों कानून बनाए हैं।
हम्म।
किसान का एक ही एक ही उद्देश्य है, एक ही लक्ष्य है, तीनों कानूनों को रद्द करवा के अपने घर जाएंगे।
रामदेव की बात करी है, वो तो स्वदेशी ने बढ़ावा दे रहे हैं, कह रहे हैं।
जी जी उसके पास ये स्वदेशी, और भारत में जितने प्रोडक्ट है वो क्या परदेसी है?
हम्म।
अंबानी और adani और ये रामदेव, ये लाला रामदेव, इन्हीं के पास है क्या स्वदेशी? और नहीं बना सकते?
अच्छा,
और का प्रोडक्ट नहीं बिक सकता?
बिक सकता है बिल्कुल।
हमने जियो का बहिष्कार किया है, रिलायंस का बहिष्कार किया है, रिलायंस के पेट्रोल पंपों पर तेल डलवाना बंद कर दिया।
हाँ। हम्म ऐसा क्यों लगा है कि रिलायंस ने इतना फाय, ज्यादा फायदा होगा, अंबानी adani का इनाम क्यों आवे है?
मोदी अंबानी adani ने कारपोरेट इतना इतना बना दिया कि किसानों की फसलें हम खरीदेंगे, सरकारी मंडियों को फैल करके प्राइवेट आदमी फसलें खरीदेगा, हमें क्या बेनिफिट उसमें?
हम्म अच्छा, ये तो कह रहे बेनिफिट होगा ज्यादा ज्यादा।
आप बताइए हमें क्या बेनिफिट उसमें? क्या होगा? कभी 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 मोदी सरकार आने के बाद इतने किसान भाई बैठे हैं, एक भाई खड़ा होकर कह दो हमें मोदी सरकार आने के बाद किसान के पक्ष में एक फैसला लिया गया।
हाँ। हम्म
ये विजय माल्या जैसों को पैसा लेके यहाँ से भगा दिया, नीरव मोदी जैसे भाग गए, उनका कोई हिसाब किताब नहीं। इधर कर्जे के बोझ के नीचे किसान दब के कभी फांसी खा रहा है, कभी जहर खा रहा है, उनकी कोई कोई परवाह नहीं
इस सरकार ने किसान सम्मान निधि एक योजना चलाई, छह हजार रुपये साल के।
जी। उसमें छह हजार रुपये में मेरे भैया आप अंदाजा लगा दिए रोजाना एक चाय नहीं पी सकते।
अच्छा।
इतना तो एक सिलेंडर में इसने एक सिलेंडर का रेट बढ़ा के एक घर से छह हजार रुपये निकाल लिए।
हम्म हम्म
फिर रही फोटो स्टेट की बात, कभी पैन कार्ड का, कभी आधार कार्ड का, कभी फैमिली कार्ड का, लैट्रिन जाने तक का भी आधार फोटो लगने लगा। ये पैसा तो हमें हर दो महीने में गवर्नमेंट को वापस अदा करना पड़ता है।
अच्छा। अच्छा,
कौन सा बेनिफिट दिया हमें ना?
हमने ना लगता कि वो बेनिफिट है।
इतने किसान शहीद हुए हैं, मोदी ने एक शब्द उन किसानों को श्रद्धांजलि के रूप में बोला।
हाँ। हम्म
क्यों? वो इस देश का नागरिक नहीं है, वो इस देश इस धरती का आदित्य भगवान है, जो धरती का सीना चार के सीना चीर के इतनी उत्पाद कर रहा है कि पूरे वर्ल्ड उसकी कमाई हुई खेती को खा रहा है।
अच्छा। हम्म
और ये कारपोरेट के जरिए तीन कानून काने काल काले कानून लागू करके हम किसान की आवाज़ को दबाना चाहता है, किसान को बर्बाद करना चाहता है।
हम्म हम्म तो ऐसा क्यों लगा है हमने कि कानून जो है वो सिर्फ कारपोरेट खातर है? ये तो नहीं कैसा आय दुगनी हो जाएगी किसानों की, भरोसा क्यों नहीं है?
हमारी आय दुगुनी से नहीं होगी, हमारे बर्बाद करने के तीनों कानून है।
अच्छा। हम्म भरोसा क्यों नहीं है?
इस
प्रधानमंत्री कह रहे भरोसा करके देखो आय दुगनी हो जाएगी दो हजार।
इसने इसने शुरू में बात कही थी अच्छे दिन आएंगे, आगे हमारे अच्छे दिन।
हम्म
फिर कही मन की बात करूंगा, कर ली मन की बात।
अच्छा। हम्म
फिर कहा डिजिटल इंडिया कर दूंगा, कर दिया।
हम्म hmm
फिर कहा make of India, G S T लागू किया, नोटबंदी की। इसने सोचा कि तेरी चलती है इंडिया में, इसको ये पता नहीं जो आसमान में उड़ा सकता है वो जमीन पे भी ला सकता है।
अच्छा। अच्छा।
मोदी को सोचना चाहिए भाई किसानों के साथ कितना दुर्व्यवहार हो रहा है।
हम्म तो ए, कहाँ से आते हैं आप ये बताओ एक बार तो।
मैं डिस्ट्रिक्ट हिसार गांव दड़ोली से बिलोंग करता हूं, तहसील जी
अच्छा। अच्छा, हिसार तो हो। तो हिसार में भी चौधरी छोटू राम के दोते हैं और उनका छोरा आज सांसद है, ठीक है।
जी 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 जी
अगर बात करें डूमरखा साहब की तो वो कहे हैं किसाना के साथ हूँ मैं, समर्थन में हूँ, लेकिन पार्टी तो इस्तीफा नहीं, बीजेपी में है।
जी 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 देखियो, आज बजिंदर जो हिसार से सांसद है, मैं उस अकेले के बारे में नहीं कह रहा, सांसद जितने भी हैं, राज्यसभा के सांसद भी हैं, एम पी भी हैं, एम एल ए भी, क्या इनमें कोई किसान का बेटा नहीं है?
छोरा सांसद है, उसका कोई बयान नहीं आया अभी तक, और छोटू राम की पीढ़ी ते बिलोंग करे हैं, तो उन पे क्या कहना चाहोगे? हम्म हम्म हाँ।
जो किसानों की आवाज़ को उठा नहीं सकता, उनके सामने बोल नहीं सकता।
फार्म भरे हैं जब तो नब्बे परसेंट किसान के बेटे हो जाए हैं।
फार्म भरते हैं जब उनको वोट लेना है, पब्लिक को बरगलाना है,
अच्छा। हम्म
गोड़बाजी की तरह अपना खेल दिखा के लोगों को बरगला के भोले भोले किसान भाइयों को वोट ले जाते हैं।
हम्म हम्म
जब आ जाती है पावर तो नहीं जानते हम किसान हैं, मजदूर हैं, भिखारी हैं, क्या कुछ नहीं, कुछ लेना देना नहीं है उनसे।
अच्छा। हम्म तो चौधरी छोटूराम के दोते हैं, वह भी न्यू कहा बीजेपी के भी साथ हूँ, किसाना के भी साथ हूँ।
जी। चौधरी छोटू राम जैसा एक गुण नहीं उनमें, न चौधरी वीरेंद्र सिंह में, न उनके बेटे में
अच्छा। हम्म कौन से में नहीं, एक भी गुण।
नहीं है। वो तो बीजेपी के मात्र पिट्ठू बन के रह गए।
अच्छा, ऐसा क्यों लगा है पिट्ठू बन के रह गए वो?
जी। तो आवाज नहीं उठा रहे जब किसानों की, कहता किसान का बेटा हूं सर, छोटू राम को धोता हूं।
हैं।
अरे उनकी रगों में जो खून दौड़ता है किसान का, तो किसानों की आवाज़ को बुलंद करना चाहिए ना।
हम्म हम्म हम्म
दिल्ली में बोलना चाहिए, चंडीगढ़ में बोलना चाहिए, हिसार में आके बोलना चाहिए। कोई आवाज़ आई?
हम्म
आप इस टीवी चैनल पे बात पूछ रहे हो हमें, कोई आवाज़ उठाई उस छोटू राम के पोते दोहिते ने?
हम्म हम्म
तो फिर वो कैसे कह सकता है कि मैं किसान हूँ?
हम्म
किसान देखिए आप यहाँ बैठे हैं, मोदी तो ये भी कह रहा था खालिस्तानी है, ये आतंकवादी है, ये पाकिस्तानी है, ये चीनी है।
हाँ। हम्म
कोई भी पाकिस्तानी, कोई भी खालिस्तानी है यहाँ?
हम्म हम्म
आपने जहाँ भी देखा किसान के सिवा कोई मिला?
तो बार बार इसे आरोप सरकार की तरफ तक क्यों लगाए जाने लग रहे हैं kisan andolan पर?
सरकार को काम एक ही है, दुनिया में भरम फैला दो और इस andolan को ख़त्म कर दो।
हाँ। अच्छा।
मोदी जी को सोचना चाहिए, उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले भी यह युद्ध हुए थे, लड़ाइयाँ लड़ी गई थी।
हम्म हम्म हम्म
ये दुनिया का सबसे बड़ा andolan होगा।
हम्म
मोदी को पता चल जाएगा भाई किसान मजदूर देश में क्या चीज़ होती है। ये कृषि प्रधान देश में सबसे बड़ी मायने बात रखती है, वो है किसान और मजदूर।
अच्छा। हम्म
क्यों? कृषि प्रधान देश में रीढ़ होती है किसान और मजदूर, उसको ही तोड़ने का काम कर दिया इसने कारपोरेट के दबाव में।
हम्म हम्म
ये कैसा प्रधानमंत्री है?
अच्छा। तो kisan andolan के समर्थन की बात करें तो अभय सिंह चौटाला ने सत्ताईस तारीख ने इस्तीफे की बात कही है।
अभय सिंह चौटाला ने ईमेल के जरिए ज्ञानचंद गुप्ता जो अपने डिप्टी स्पीकर हैं हरियाणा के, उनको भेज दिया। मुझे पूरा पता, कंफर्म है।
हाँ हाँ, तो उन्हें सत्ताईस तारीख क्यों टेकी?
छब्बीस तारीख को अगर छब्बीस तारीख को अगर कानून रद्द नहीं होते हैं तो मैं इस्तीफा देके किसान के बेटे की तरह मैं भी दिल्ली के बॉर्डर पे आके लड़ाई लड़ूंगा किसानों के हक के।
हाँ। हम्म तो किसान कह रहे हैं जरूरत तो छब्बीस तारीख की है कि वो साथ चलें।
वो अभी भी अभी भी गांव-गांव जाके, आप सिरसा में देखो, हिसार में देखो, गांव-गांव जाके जनसभा कर रहा है, भाई मैं भी एक किसान का बेटा हूँ, एक एम एल ए बन गया तो कोई बड़ी बात नहीं, मैंने इस्तीफा ईमेल के जरिए भेज दिया है।
अच्छा। हम्म हाँ।
सत्ताईस को मैं पूरे ताम झाम के साथ अगर ये कानून कल रद्द नहीं किए तो मैं भी एक बॉर्डर पे जाके अपना झंडा बुलंद करूंगा kisan andolan का।
अच्छा, लगातार कांग्रेस भी बड़ौदा चुनाव तो शुरू हुई थी, बोले सरकार घेर देंगे, एक सीट आ गई तो सरकार घेर देंगे।
जी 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 जी
इब भी न्यू कहें बोला सदन बुला के अविश्वास प्रस्ताव पास कराएंगे, लेकिन समर्थन में दिखे हैं, समर्थन हमने क्या लगा सिर्फ दिखावटी है कि
जी जी। देखो सरकार कांग्रेस, पहली बात तो यह है कि हम kisan andolan में किसी पार्टी का समर्थन नहीं है।
हम्म
हम अपने बलबूते पे हम अपने बलबूते पे ये आंदोलन चला रहे हैं।
हम्म हाँ।
किसी कोई आपको पार्टी का आदमी मिला या कोई कांग्रेस का, कोई बीजेपी का, कोई नेलो का, कोई निर्दलीय, कोई जी
हम्म। लेकिन किसान चाहे हैं कि अगर इस्तीफा दे के ये आवे तो सरकार पे दबाव बनाया जा सके।
ये बात उनकी सही है।
हाँ।
अगर वो एज ए रिजाइन प्रोटोकॉल के अनुसार दे देते दे देते हैं तो सरकार पे दबाव बनता है।
हम्म।
भाई तो पूरे देश में एक तरफा लहर चल पड़ी है, किसानों को आंदोलन के में जो तीन कानून रद्द करने पड़ेंगे, लेकिन कुर्सी को और पैसे को और गाड़ी को छोड़ के कोई खुश नहीं है।
हम्म।
ये लोगों को बरगलाने का काम कर रहे हैं, हमारे भोले वाले किसान भाई और मजदूरों को बरगलाने का काम कर रहे हैं।
अच्छा। अच्छा,
किसी आदमी ने इस्तीफा दिया हो तो बताओ।
किसी ने हम्म
सिर्फ पंजाब से पंजाब से पर, प्रकाश सिंह बादल की पुत्र वधू, उसने सबसे पहले किसान के बारे में अपना एक कदम उठाया था, इस्तीफा दे दिया था और दिल्ली से अपने पंजाब चली गई थी वो
हम्म अच्छा। हम्म दिल्ली से पंजाब आ गई थी।
जी।
उरे भी निर्दलीय विधायक हैं, चेयरमैन के पद से इस्तीफा दे के उरे पहुंच गए थे दादरी के सांगवान जी।
वो सा, वो सांगवान जी, मैं उनकी उनकी किए हुए काम की कदर करता हूँ।
कितने पढ़े लिखे हो आप? हाँ, ten plus two.
मैं मैं ten plus two जी।
खेती बाड़ी कितनी करो हो?
खेती बाड़ी करते हैं जी हम पंद्रह साढ़े अठारह एकड़ जी।
साढ़े अठारह एकड़। तो हम देख सको हो कि जिस किसान ने लेके एक सोच बन रही थी कि भोला किसान है, जानता नहीं है, तो उस किसान की सूझबूझ जानकारी हम अरे उसके बोलने का तरीका हमने सुना होगा।